नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूं आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सबको बताने जा रही हूं कि अपनी दुकान में ग्राहक बढ़ाने के टोटके क्या हैं। दोस्तों, महंगाई के इस ज़माने में हर दुकानदार चाहता है कि उसकी दुकान में ज़्यादा से ज़्यादा बिक्री हो। हर दुकानदार यही चाहता है कि उसकी दुकान में सबसे ज़्यादा ग्राहक आएँ। ज़्यादा ग्राहक का मतलब ज़्यादा मुनाफा। आपके दुकान में कितने ग्राहक आते हैं यह तो आपके दुकान चलाने के तरीके पर ही निर्भर करता है। अगर आपका दुकान चलाने का तरीका सही है तो आपकी दुकान में बरकत ज़रूर होगी, लेकिन अगर आपके दुकान चलाने का तरीका सही नहीं है तो आपको नुकसान सहना पड़ सकता है। अगर सभी सही होने के बावजूद भी आपको नुकसान हो रहा है तो हमारे दिए गए इन टोटकों को अपनाएं। यह आपको ग्राहक बढ़ाने के टोटके आपकी ज़रूर सहायता करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, दुकान में ग्राहक बढ़ाने के लिए जितने भी उपाय होते हैं उन सब में यह उपाय सबसे ज़्यादा सरल होता है। इस उपाय में आपको हरी मिर्चें लेनी है सात और एक नींबू लेना है। इन दोनों चीज़ों को एक धागों में परोकर एक माला बना लीजिए। इस माला को अपनी दुकान में टांगिए। माला को इस तरह लगाएं ताकि ग्राहक आराम से इस माला को देख सकें। इस माला को हर शनिवार बदल लें। दुकान पर ग्राहक बढ़ाने के उपाय का नियम से पालन करें और देखें कि कितनी जल्दी आपके दुकान में बरकत होती है। दोस्तों, पीपल का पेड़ बहुत ही शुभ माना जाता है। बड़े बूढ़े लोग कहते हैं कि पीपल के पेड़ पर हर भगवान का वास होता है, इसलिए पीपल के पेड़ के पत्तों को दुकान में ग्राहक बढ़ाने के लिए शुभ मानते हैं। इस दुकान चलाने के टोटके में आपको बस पीपल के पेड़ के एक पत्ते को अपने आसन के नीचे रखना है। यह कार्य आपको रोज सात बार करना है। दिन के अंत में आपके आसन के नीचे पीपल के पेड़ के सात पत्ते इकट्ठे हो जाएंगे। इन पत्तों को आप किसी भी नदी या फिर तालाब में बहा दें। दुकान में बरकत के उपाय को अपनाने से आपको जल्दी ही कामयाबी मिलनी शुरू हो जाती है। कई बार ऐसा भी होता है कि हमारी दुकान एकदम सही चल रही होती है, लेकिन फिर अचानक से नुकसान होना शुरू हो जाता है और आपके आसपास के दुकानदारों और लोगों की बुरी नज़र से ऐसा हो सकता है। तो दोस्तों, कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ग्राहक दुकान में आता तो है पर कुछ खरीदता नहीं है, बस देखकर चला जाता है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपका ग्राहक आपसे कुछ खरीदे तो इसके लिए आपको एक नींबू के रस को एक पानी के गिलास में मिला ले। इस गिलास को अपने काम करने वाली जगह पर रख ले। हर रविवार इस गिलास के पानी को बदल लें। ऐसा हर रविवार करने से आपको तरक्की मिलेगी और आपका ग्राहक कभी भी आपसे खाली हाथ नहीं जाएगा। तो दोस्तों, ये थे हमारे कुछ टोटके जिससे आपकी भी दुकान में बरकत होनी शुरू हो जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।